हुआ आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि ट्रांस्पेंट डिशुष कैसे बनाते हैं तो यह ट्रांस्पेंट डिशुर्श की वीडियो मैंने पहले बी काफी डाल के रखी है हमारी इस चैनल पर तो काफी हमारे सब्सक्राइबर्स को हमारे दर्शकों को प्रॉलिम आ रही तो प्लीज कंटिनू वर्च करते रहेगा लास्ट तक तो आपको आसानिक से समझ में आ जाएगा कि ट्रांस्परेंट डिश्वर्स किस तरह से बनाई जाती है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 20 लिटर्स के फॉर्मॉलेशन के बारे में बताऊंगा तो यह जैसे कि आप देख पा रहे हैं आफ्टर पैकेजिंग यह कुछ इस तरह का आपको दिखेगा जो कि फुल्ली ट्रांस्परेंट है अच्छा थिक और काफी बढ़िया क्वालिटी इसकी बनती है जो काफी कम प्राइज में बन तो जैसे कि दोस्तों देखिए मैं आपको छोटा से क्लिप दिखाना चाहता हूं कि जो ट्रांस्परेंट डिश्वाश के पहले जो इसकी हालत होती है वो इस तरिक्या की रहती है देखिए यह धूंदला ऐसा एक डिश्वाश है बट यह मार्केट में दिखने लाइक नही नहीं होता है दोस्तों इसी को भी आज मैं प्रूफ करना करने वाला हूं इस वीडियो में आपको शो करने वाला हूं कि यूरिया डालने से इसकी ट्रांस्परेंसी नहीं आती है दोस्तों आप जैसे देख सकते हैं मैंने यूरिया लिया है यूरिया को मैं इस प्रोड़क् तो आप पूरी वीडियो में बने रहें दोस्तों मैं आपको अच्छी तरीकिसे दिखा दूँगा कि एक ट्रांस्परंट डिश्वर्स कैसे बनता है और इसे बनाने के लिए क्या क्या आपको इसकी रॉव मिट्रेल चाहिए हैं तो एनिवे दोस्तों आप हमारे से जुड़न करते रहते हैं अच्छी क्वालिटी अच्छी फॉर्मूलेशन का जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों इसमें देखिए ट्रांस्परेंसी कुछ भी नहीं आई है जैसा धूंदला था उस ट्राइप का धूंदला ही रह गया है तो इसलिए मैंने थोड़ा पानी भी कुछ मतलब उस टाइप का मैंने कुछ इसमें ट्रिक किया है तो एकदम सिंपल है जैसे एक फिनिश पोड़क बने से पहले ट्रांस्परेंसी से पहले जो हाल में एक डिश्वास रहता है एक जस्ट लाइट वैसा ही है तो आप देख लीजिए मैं अच्छी तरेगी से घोल इसे निक्स कर रहा हूँ और इनिवी जैसे हम बात कर रहे थे कि दोस्तों प्रियास रुगाए का एक इबूक है जिसको खरीद कि आप हमारे साथ मेंबर्शीप में जूड़ सकते हैं वाट्साप गूरूप में जूड़ सकते हैं हम लोग एवरी डे उसमें नएने कि यह जो सामान है यह जो चीज है चुटकी भर ही लगती है और उसके बाद यह इस तरह का ट्रांस्परेंट मेटेरियल बन जाता है तो आपके सामने ही देखिए दोस्तों आप यह एक अंकट वीडियो भी है मैं इसमें कुछ भी कट नहीं लगाता हूं दोस्तों मैंने इस को डाल दिया अब सिंपली से मैं मिक्स करते जा रहा हूं आप देखिए का दोस्तों आपके आखर के सामने यह मैजिक होने वाला है कि एक छोटी सी चुटकी भर नमक जैसा देखने वाला चीज इसको आप डाल लीजिए और देखिए प्रोड़क्ट में कितना चमक आ जाता ली तो यह एक थोड़ी सी जानकारी है जो अकर आपको भी पता हो तो आप भी इसको घर में बना सकते हैं और नहीं आपको कोई इसकी ट्रेनिंग की भी जरुवत पड़ेगी दोस्तों तो यह हमारा जो ट्रेनिंग का प्रोसेस है वह काफी क्लियर रहता है दोस्तों आधा तो हम लोग ट्रेनिंग यूट्यूब की हम इस फ्री वीडियो में ही करवा देते हैं और इसके भी बाद अगर किसी को हमसे कुछ एक्स्ट्रेनिंग लेने की जरुवत पड़ती है तो उसके लिए हम लोग एक पीडिएफ बुक बनाए हैं जिसको ई-बुक भी कहते हैं उस हमारा वाट्सअप ग्रूप में भी आपको रहने के लिए आप लोगों को कोई भी एक्स्ट्रा चार्जिस नहीं पेकरना पड़ेगा दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों कि यह प्रोड़क्त देखिए कितना ट्रांस्परेंट हो गया है आपको हम लोग कंपेर प्रोडरक के बारे में भी जानकारी एंड में हम लोगोंने दिया है तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने आपको पहली वीडियो पर बताया था कि आज मैं हम आपको 20 लिटर के फॉर्मुलेशन बताएंगे कि 20 बास्ट लीटर का फॉर्मुलेशन में क्या क्या पड़ता तो मैंने पूरा एक बड़ा बैच बना के आपको दिखाया है जिसके कारण आपको कोई भी confusion नहीं होना चाहिए दोस्तों तो SLS 1.5 लीटर मैंने इसमें मिक्स किया है अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है इसरीज डालने से पहले आप पीच बैलेंस जरूर कर ले दोस्तों अगर पीच बैलेंस में कोई प्रॉब्लम आती है या फिर कुछ भी आपको दिक्कत आ रही है समझने में आप मुझे सीधा कॉल कर सकते हैं क्योंकि डिस्क्रिप्शन में हम मैं अपना मोबाइल नंबर और गुद्धे आप कंव्लाव करते हैं और अब को हम ऐसे ही अपना लंबर शेयर करते हैं बोट को घूर करते हैं अश्म आप कंश सबख़र्ग है अपको अच्छा खासा एक क्लि핑 अजइट भी है तो वह उच्छ दूरुप अच्छी है आप यूज कीजिए जितना की प्रोड़क्त को भारी करने में ज़रूरत हो तो यह डिपेंट करता है दोस्तों कि ऐसा नहीं है कि हम आपको बता दिया कि 700 ग्रैम आपको चाहिए तो उतना ही चाहिए इसमें प्लस माइनस भी हो सकता है तो अपकी इसके बाद आप अपने हिसा तो इसको और एक प्राब्लम और भी आती है दोस्तों यह प्रोड़क्त बनाने के बाद कभी परफियम डालने से आपका प्रोड़क्त पतला हो जाता है यह क्यों होता है इसका भी मैं आपको राज बता देता हूँ आज क्योंकि आप लोग क्या करते हैं कि यह ओल बेस हो जाता है तो हमें थिकनेश भी चाहिए होता है कि मार्केट में थोड़ी थिकनेश वाली प्रोड़क्ट ही ज्यादा रेस्पॉंस करती है तो अब जो आपको मैंने तब दिखाया थे कि एक चुटकी नमक जैसा यह सामान क्या है यह है दोस्तों साइट्रिक एसिट आपको 20 में केवल मातर 25 ग्राम ही साइट्रिक एसिट की ज़रूरत है जिसके कारण आपके कोड़क्ट में चमक और ट्रांसपरेंसी आ जाती है दोस्तों तो आप देखिएगा धीरे धीरे दोस्तों यह इसमें ट्रांसपरेंसी और यह चमक कितनी अच्छी तरीके से आ जाएगी और जो परफियूम है मैंने आपको बताया था वो परफियूम आप ही वाटर बेस ही डालिएगा दोस्तों